Hello friends, welcome back to my channel happy Manu family में आप सभी आप सभी का फिर से स्वागत है। और अब आज देखिए मॉर्निंग में कितना ब्यूटीफुल वेदर है, आप देख सकते हैं। बाहर मैंने इसी व्यू के साथ आज का व्लॉग स्टार्ट किया है क्योंकि बहुत ही खूबसूरत लग रहा था। बारिश भी हो रही है, एक साइड आपको सिटी दिख रही हो, राइट साइड में आप देख पा रहे होंगे, और जो लेफ़्ट साइड है यहाँ पे सारी ग्रीनरी और रिवर दिख रही है। तो ये दोनों कॉम्बिनेशन की वजह से ना इतना अच्छा पॉजिटिव लगता है, बहुत ही सुंदर। तो ये जो रिवर है ये हमारे घर की खूबसूरती है और अभी बारिश के कारण ना बहुत ज़्यादा ये रिवर भर गई है। और मैं दो दिन के बाद और एक वीडियो डालूँगी ना, उसमें आप देख पाएंगे ये जो छोटा सा ब्रिज है ये भी पूरा भर जाएगा और इसके ऊपर से पानी, मतलब इसके ऊपर से पानी जाएगा, तो ये ब्रिज भी नहीं दिखेगा आपको। तो ये हर बार
देख लिया आपने कि कितनी ज़ोर से बारिश हो रही है, हिम्मत ही नहीं हो रही कि बाहर जाए या कुछ करे। तो जो भी चीज़ें इंग्रेडिएंट्स अभी मेरे पास है घर में, मैं उसी से चीज़ें मतलब breakfast बना रही हूँ, पराठा बना रही हूँ, पनीर पराठा। तो चलिए मेरे सब गरम गरम पनीर पराठा खाते हैं। और आप लोगों ने न्यूज़ में देखा ही होगा कि सब जगह पे बारिश हो रही है। एक्चुअली ऐसे नहीं कि सिर्फ पुणे में ही हो रही है, सब जगह पे बहुत ज़ोर से बारिश हो रही है, बट इतनी ज़्यादा नहीं होती। आज का सातवां दिन है, मतलब कंटिन्यू सात दिन बारिश तो बहुत डिफ़िकल्ट होता है, बाहर भी नहीं जा पाए हम लोग, तो बाहर भी नहीं गए। मैं तो काफ़ी टाइम से बाहर नहीं निकली और सब सारी चीज़ें मैं ऑनलाइन ऑर्डर कर रही हूँ। तो वही है कि कैसे जाएंगे कि कपड़े भी इतने सारे धोने हैं और सारी चीज़ें ऐसी पड़ी हुई है जितने घर के अंदर रह रह के सिर्फ मूवी देखना चल रहा है और बस खाना खाओ और रहो। तो चलो अभी मैं बनाती हूँ पनीर पराठा, क्योंकि दस बज चुके हैं और भूख भी लगी है, तो फटाफट पनीर पराठा बनाते, बाद में बाकी की चीज़ें करते हैं।
तो यहाँ पे मैंने लिया है ये पनीर। तो एक्चुअली ये पनीर क्यूब्स है, मैंने ये सब्जी के लिए मंगवाए थे, बट अभी पराठा खाने का मन कर रहा है तो मैंने ये एज it is use कर लिए हैं। अभी इसमें ना हमने अच्छे से वॉश करके इसको ड्राई करना है और इसमें हमें डालना है बारीक कटा हुआ अनियन और हरी मिर्च, लहसुन की जो कलियाँ होती है वो कट की हुई है मैंने, वो भी डाल रही हूँ मैं। आप चाहे तो पेस्ट भी डाल सकते हैं सिर्फ लहसुन का, और बाकी अदरक वगैरह मैं नहीं डालती हूँ। और यहाँ पे मैंने हरी मिर्च डाल दी है और जो बेसिक मसाले होते हैं मैं वो डाल देती हूँ, जैसे कि हल्दी पाउडर है, नमक है और लाल मिर्च मिर्च पाउडर है। और अगर आपके पास हरा धनिया है तो वो भी आप इसमें डाल सकते हैं। मेरे पास नहीं था तो मैंने नहीं डाला, हरी, हरा धनिया ज़रूर डालें। तो यहाँ पे देखिए डो मैंने पहले ही बना के रेडी रखा था तो अच्छे से फूल गया। पराठे के लिए ना पहले ही डो बना के रखिए। तो यहाँ पे जो स्टफ़ मैंने रेडी किया था पनीर का, वो मैं आटे की एक लोई में भर रही हूँ और उसकी हम अच्छे से जो है पराठा बेल लेंगे। तो यहाँ पे अच्छे से जो स्टफिंग होता है ना, वो अच्छे से भर के उसमें निकालना नहीं। मैंने एक पराठे की पहले रेसिपी दिखाई थी, उसमें मैंने डिटेल में बताया है। तो हर रेसिपी में तो बताना ठीक नहीं है मतलब आपको भी बोर हो जाएगा, इसीलिए मैंने डायरेक्ट ही जो है लोई रेडी कर दी है। और अभी हम इसको अच्छे से बेल लेते हैं। ज़्यादा मोटा भी नहीं, ज़्यादा पतला भी नहीं बेलना है हमें, बेसिक बेलना है, जैसे कि पराठा होता है। तो यहाँ पे मैं पराठा बेल लेती हूँ। तो यहाँ पे मैंने पराठे को दोनों साइड से अच्छे से सेक लिया है घी डाल के। आप दोनों साइड से घी डालें और उसको अच्छे से पकाएँ। जो ब्राउन कलर के उसमें जो दाग पड़ते हैं ना, वो बहुत अच्छे लगते हैं मुझे पराठे में और खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है। तो इस तरह से आपको ये पराठा पकाना है और चाय के साथ और दही के साथ, भुजिया के साथ, किसी भी चीज़ के साथ आप ये डिलीशियस पराठा इंजॉय कर सकते हैं। तो मैंने आज बनाई है पराठे के साथ चाय। चाय और पराठा जो ठंडे के मौसम में बहुत मज़ा आता है, क्योंकि बाहर तो बारिश हो ही रही है, आपको पता है। तो ये आज का हमारा yummy yummy सा breakfast रेडी है, तो मैं अभी इंजॉय करती हूँ। breakfast के बाद मैंने नहा धो के भगवान जी की पूजा कर ली है। बहुत अच्छा लगता है जब भी घर में पूजा होती है, दिया जलता है तो एक पॉजिटिव ऑरा जो है घर में रहता है। उसके बाद मैं lunch की तैयारी करती हूँ। lunch में मैं ज़्यादा कुछ नहीं बना रही हूँ, बेसिक जो मैं lunch करते हैं हम लोग दोपहर में, दाल चावल और begun bhaja बना रही हूँ। तो begun bhaja की मैं डिटेल्स में रेसिपी आपको बता देती हूँ। यहाँ पे मैंने दाल और चावल अच्छे से वॉश कर लिए थे और दाल में मैंने हल्दी और नमक डाल दिया और चावल में भी नमक डाल दिया। अभी मैं कुकर में ये दाल चावल चढ़ा देती हूँ, एक ही साथ कुकर बन जाता है हमारा। और तीन सीटियों के बाद मैं इसको बंद कर दूँगी।
तो अब ना मैं यहाँ पे बेगुन भाजा की तैयारी करने आई थी, बट मायरा बीच बीच में आ रही है मेरे। उसको भी देखना होता है कि गैस पे क्या चल रहा होता है, उसको एक तो दिखता नहीं है। तो मेरे जो ट्रॉली में हैंडल्स बने हुए हैं ना, उसमें पैर रख के वो ऊपर चढ़ जाती है और देखती है कि मम्मा क्या कर रही है। तो चलिए मैं बता रही हूँ आपको बेगुन भाजा कैसे बनाते हैं। एक्चुअली महाराष्ट्र साइड तो बनता नहीं है, ये बंगाली साइड में बनता है और मोटे वाले बैंगन का बनता है। बट आ, मेरे पास छोटे बैंगन थे तो बहुत अच्छा लगता है इसका भी। तो मैं अभी उसी की तैयारी कर रही हूँ। आपको कुछ नहीं, बैंगन लेने बड़े हो या छोटे हो, उसको ऐसे सर्कल में कट करने हैं और इसको अच्छे से वॉश करना है। तो देखिए यहाँ पे मायरा ना मुझे बिल्कुल कट भी नहीं करने दे रही है बैंगन, बीच बीच में आ रही है और उसको मैं कहीं रख भी नहीं सकती क्योंकि घर में हम दो ही लोग होते हैं। तो वो मेरे साथ ही ज़्यादातर रहती है या फिर उसके पापा को बीच बीच में तकलीफ़ देती है, वहाँ पे ऑफिस का काम मीटिंग चल रही होती है तो। तो ठीक है जी, तो अभी हम बैंगन कट कर लेते हैं सारे, जितने भी बैंगन मैंने लिए हैं आपके अकॉर्डिंग आप कितने भी ले सकते हैं। बड़े हैं तो फिर एक या दो बैंगन में भी काफ़ी बन जाता है बेगुन भाजा। और इसमें भी बेसिक ही जो मसाले हैं वो लगते हैं। और तो देखिए मैं इस तरह से कट कर रही हूँ। सारे बैंगन कट होने के बाद हमें कुछ नहीं, नॉर्मल वाटर में उसको डालना है। वार्म वाटर भी नहीं चाहिए, नमक भी नहीं, नॉर्मल वाटर में हमें इसको भिगो के रखना है थोड़ी देर के लिए और फिर उसका सारा पानी निकालना है हमें। देखिए मैं अच्छे से यहाँ इसको वॉश कर रही हूँ और जो स्लाइसेस है मैंने ज़्यादा मोटी भी नहीं, ज़्यादा पतली भी नहीं कट की, बेसिक की थी। तो अब यहाँ पे तेल भी गर्म हो रहा है। बेगुन भाजा के लिए बहुत कम तेल लगता है। और यहाँ पे जो है बैंगन मैंने पानी से निकाल लिए हैं, ऑलमोस्ट ड्राई हुए हैं, ज़्यादा भी ड्राई नहीं करने हमें, उसको थोड़ा सा जो है पानी रखना है क्योंकि जो मसाले हम डालेंगे वो कोट होने चाहिए। तो यहाँ पे देखिए मैंने लहसुन है जो वो क्रश करके डाला है, पेस्ट भी नहीं डाली मैंने क्योंकि ये ना मुंह में आता है तो बहुत अच्छा लगता है। तो इसी टाइप का आपको लहसुन डालना है, ज़्यादा अच्छा लगता है तो आप ज़्यादा भी लहसुन डाल सकते हैं। मैंने एक स्पून के करीब, ज़्यादा होगा थोड़ा सा, उतना डाल दिया है। अब हम इसमें डालेंगे मसाले, उसमें डाल रही हूँ मैं नमक, आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग आप नमक ऐड कर सकते हैं। और आधा चम्मच हल्दी डाला है, एक टेबलस्पून हरी सॉरी रेड मिर्च का पाउडर, एक, एक टीस्पून धनिया पाउडर और ये है गरम मसाला एक टेबलस्पून। तो ये सारे बेसिक ही मसाले हैं। और जीरा जो है मैं वो ऑयल में डाल रही हूँ। तो थोड़ा सा ना ये हो जाएगा, जीरा पक जाएगा और उसके बाद जो है हम जो बैंगन उसमें डालेंगे तो वो अच्छा टेस्ट आएगा, इसीलिए मैंने पहले ही जीरा डाल दिया तेल में। अब इसको हम अच्छे से कोट कर लेंगे। देखिए मैंने एक एक को लेके ऐसे कोट कर रही हूँ। सारे मसाले जो है बैगन में अच्छे से कोट होने चाहिए, सबसे इम्पोर्टेंट बात है। अब यहाँ पे तेल अच्छे से गर्म हो गया है, देख पा रहे होंगे आप। और जो स्लाइसेस है हमें एक एक करके इसमें रखनी है। तो अलग अलग जैसे रखेंगे हम तो अच्छे से पकेगी भी, जल्दी पकेगी और बहुत क्रिस्पी बनेगी। तो जितना मैंने ऑयल डाला है ये एक स्लॉट के लिए काफ़ी है। जब मैं दूसरा स्लॉट डालूँगी उसके लिए मैं अलग से तेल और डालूँगी। तो ज़्यादा तेल भी नहीं डालना है, नहीं तो वो बहुत ऑयली ऑयली लगेगा। तो देखिए यहाँ पे अच्छे से जो है वो बैंगन मैं रख रही हूँ, बिल्कुल अलग अलग रखना है आपको, बिल्कुल एक के ऊपर एक नहीं डालनी है। और मसाला भी अच्छे से कोट हो गया है। मीडियम फ्लेम पे एक साइड हमें अच्छी पक गई है तो जो हम सारे बैंगन है उसको एक एक करके पलटा देंगे। देखिए एक हल्का सा ब्राउन कलर आया है बैंगन के ऊपर और और थोड़ा सा पक जाएगा तो ये बहुत क्रिस्पी हो जाएगा। तो देखिए मैं एक एक करके पका रही हूँ इसको। थोड़ा सा टाइम टेकिंग काम है बट टेस्ट भी बहुत ज़्यादा अच्छा आता है।
begun bhaja पक रहा है यहाँ पे। जिन लोगों को बैगन बिल्कुल भी पसंद नहीं, जैसे कि मंजित है उनको पसंद नहीं है, तो उनको begun bhaja बहुत अच्छा लगता है। एक्चुअली क्या है ना, ये क्रंची भी लगता है और बहुत टेस्टी लगता है। मतलब बैगन की सब्ज़ी हम पानी डाल के पकाते हैं तो उसका थोड़ा टेस्ट कम हो जाता है ना, इसीलिए ये ऑप्शन बढ़िया है। एक्चुअली ये ना बड़े बैंगन का बनता है, जो हम भरता के लिए लाते हैं उसका ही बनता है, बट वो मेरे पास अवेलेबल भी नहीं था और मुझे भरता खाने का इतने बारिश में कोई मन नहीं, तो मुझे ऐसे थोड़े क्रिस्पी टाइप चीज़ें जो होती है, जो तली हुई भुनी हुई जो बोलते हैं, वही मुझे पसंद है, इसीलिए मैंने begun bhaja का ऑप्शन आज बनाया है। तो अभी ऑलमोस्ट बन गया है और मैं अभी लंच सर्व करती हूँ। तो चलिए, कुछ नहीं, सिर्फ दाल चावल और begun bhaja ही बनाया है। और सुबह का तो breakfast पता ही है आपको कि आज हमने paneer paratha खाया था। तो चलिए खाना खाते हैं।
यहाँ पे देखिए सारे बैंगन हैं जो अच्छे से पक गए, मैंने एक दबा के भी आपको दिखा दिया है और अब हम इसको निकाल के सर्व कर लेंगे।
तो यहाँ पे मेरा लंच जो है बिल्कुल रेडी हो गया है, दाल, चावल, पापड़ और begun bhaja। तो ये हुआ है हमारा आज का लंच। अगर आपको अच्छा लगा होगा लंच या डिनर या breakfast तो आप मुझे कमेंट्स करके बताना। तो यहाँ पे मायरा अभी ना दोपहर का टाइम हो रहा है तो उसको वीडियो कॉल्स बहुत आते हैं मेरे घर वालों के या फिर मंजित के घर वालों के तो उसका जो टाइम है दोपहर का वो बहुत ज़्यादा वीडियो कॉल में चला जाता है और मेरा भी जाता है। उसके बाद उसके बाद यहाँ पे मैं कर रही हूँ एडिटिंग और मैं करती हूँ बाद में थोड़ी देर बाद मतलब अभी शाम हो गई है तो अभी मैं कर रही हूँ डिनर की तैयारी। बाकी का तो मैंने कुछ दिन भर का दिखाया नहीं क्योंकि आज मुझे breakfast, लंच और डिनर दिखाना था तो काफ़ी टाइम जो है वीडियो में चला जाता और मैं घर की चीज़ें भी ऐड करती तो वो बहुत लेंदी वीडियो बन जाता। इसलिए अभी मैं डायरेक्ट जो है डिनर का डिनर की रेसिपी दिखा रही हूँ। तो डिनर में मैं बना रही हूँ मशरूम। तो उसके लिए मैंने एक अनियन, लहसुन, हरी मिर्च और टोमेटो लिया है। एक अनियन था और एक टोमेटो था पूरा। और यहाँ पे मैंने मशरूम अच्छे से धो के वॉश करके उसको कट करके रखे हैं। तो चलिए बनाते हैं मशरूम की सब्ज़ी। तो यहाँ पे मैंने सरसों का तेल लिया है, अच्छे से गर्म हो गया है। इसमें वन टेबलस्पून जीरा डाला है, जीरा भी अच्छे से पक गया है। अब इसमें हम एक जो चॉप किया हुआ अनियन था वो डाल देंगे। अनियन को अच्छे से भून लेते हैं हम, थोड़ा सा पिंकिश होने देंगे। उसके बाद जो है हम टोमेटो डालेंगे। तो टोमेटो हमें बाद में डालना है, अभी तो इसको अच्छे से पका लेते हैं पहले। तो देखिए तेल भी अच्छा खासा मतलब मैंने ज़्यादा डाला नहीं था, बट नॉर्मल जितना सब्ज़ी को लगेगा उतना मैंने ऑयल ऐड किया है। तो अनियन भी अच्छे से पक रहा है इसमें। लहसुन और हरी मिर्च थी वो भी डाल दी थी और अभी मैंने टोमेटो डाल दिया इसमें। टोमेटो भी अच्छे से पक देंगे, पकने देंगे हम। टोमेटो हमें अच्छे से पकाना ही है क्योंकि नहीं तो वो कच्चा रह जाता है तो वो मशरूम के साथ अच्छा नहीं लगता। तो उसको अच्छा पकने के लिए मैं यहाँ पे डाल रही हूँ नमक। तो नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें डाल सकते हैं। तो और नमक डालने के बाद अच्छे से पक देना है। तो यहाँ पे मैंने धनिया पत्ता, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, गरम मसाला, ये सारी चीज़ें ऐड कर दी है और इसको हम अच्छे से पका लेंगे।
अब इसमें हम डालेंगे मशरूम। जो मशरूम हमने वॉश करके कट करके रखा था, वो मशरूम हम इसमें अभी डाल देंगे। तो देखिए मसाला भी कितना अच्छे से पक गया है और इतना नहीं था, बिल्कुल थोड़ा सा ही बन गया है मसाला, बट इतने मशरूम के लिए वो काफ़ी है। तो अभी हम सारे मशरूम ऐड करके उसको अच्छे से मिक्स कर देंगे सारी चीज़ों को। सारी चीज़ें मिक्स करने के बाद मैंने लीड उसके ऊपर ढक दी थी और देखिए अभी थोड़ा सा ना हल्का पानी भी उसको छूट गया है, तो ये पानी की वजह से टेस्ट अच्छा बढ़ जाता है, मतलब मसाला कोट हो जाता है उसमें। तो और मैंने इसके ऊपर एक कटोरी पानी डाला है, जो मसाले हैं वो अच्छे से कुक हो जाएँगे और मशरूम के अंदर भी चले जाएँगे। तो इसको हमें और जो है लीड ढक के थोड़ी देर पकाना है। इसका जो वाटर है वो पूरा एब्जॉर्ब हो, हो जाना चाहिए। उसके बाद जो मशरूम का टेस्ट है ना वो बहुत अच्छा आता है। तो देखिए यहाँ पे ऑलमोस्ट सब्जी पक गई है और पानी जो है वो अभी कम कम होता जाएगा। इसको और हमें थोड़ी देर पकाना है। आप लीड ढक के भी पका सकते हैं या फिर निकाल के भी पका सकते हैं। ये हमारी सबसे फेवरेट सब्जी है। तो अभी मैं ऐसे इसको मीडियम फ्लेम पे पकने दूँगी। देखिए सारा जो वाटर है एब्जॉर्ब हो गया है और बहुत yummy दिख रही है। मशरूम भी छोटे-छोटे हो गए हैं पक के और बहुत ही yummy ये मसाला मशरूम है, ये बहुत अच्छा लगता है, बिल्कुल होटल जैसा टेस्ट आता है इसका। तो इसको मैंने अभी गैस बंद कर दूँगी और लीड ढक के इसको रख दूँगी। तो आज का वीडियो कैसे लगा मुझे लाइक करके ज़रूर बताना।